मानव शरीर पृथ्वी पर पाए जाने वाले लगभग सभी जीवों से अलग है। दोस्तों, आज हम आपको मानव शरीर से जुड़ी कुछ रोचक जानकारी देंगे जो मानव शरीर को समझने में लाभकारी सिद्ध होगी। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर है और यह स्टील से भी मजबूत होती है। यह शरीर के वजन का लगभग तीस गुना अधिक वजन सहन कर सकती है। दुनिया में जितने लोग हैं उससे कहीं अधिक मानव मुंह में बैक्टीरिया मौजूद है। मनुष्य की छोटी उंगली हाथ की ताकत का 50 प्रतिशत अधिक योगदान देती है। मानव शरीर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो पंद्रह सेकंड में स्वाद का पता लगा सकता है, जो पलक झपकने से भी अधिक तेज है। मुंह प्रतिदिन लगभग एक लीटर लार का उत्पादन करता है। हमारा मस्तिष्क जब ज़्यादा सक्रिय होता है तब हम जागने की तुलना में सो रहे होते हैं। मतलब जब हम सोते हैं तब हमारा मस्तिष्क ज़्यादा सक्रिय होता है। एक वयस्क मनुष्य की रक्त वाहिकाएं इतनी लंबी होती है कि उससे हम हमारी पृथ्वी को चार बार घेर सकते हैं। हमारा बायां फेफड़ा दाएं फेफड़े से थोड़ा छोटा होता है। एक व्यक्ति के पैरों में लगभग पाँच लाख पसीने की ग्रंथियां होती है। छींकते समय मानव छींक की गति लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। थूक में मनुष्य का पूरा आनुवंशिक ब्लूप्रिंट होता है। और हाँ दोस्तों, इसीलिए कहते हैं इधर उधर थूका मत करो, ध्यान रखो। व्यक्ति जिस हाथ से लिखता है उस हाथ के नाखून दूसरे हाथ की अपेक्षा अधिक तेजी से बढ़ते हैं। मानव शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी जबड़े की मांसपेशी होती है। यकृत सबसे बड़ा आंतरिक अंग है और एकमात्र ऐसा अंग है दोस्तों जो स्वयं को पुनः उत्पन्न कर सकता है। वयस्क मानव की सबसे लंबी हड्डी जांघ की हड्डी होती है जो लगभग डेढ़ फीट जितनी होती है और सबसे छोटी हड्डी कान में होती है जो चावल के दाने से भी छोटी होती है। मनुष्य अपने जीवन का लगभग पाँच साल जितना समय खाने में बिताता है दोस्तों।
मरने के तीन दिनों के भीतर भोजन को पचाने वाले एंजाइम उस शरीर को ही खाना शुरू कर देते हैं। मनुष्य की हड्डियां एक स्टील बार की तुलना में पाँच गुना अधिक मजबूत होती है दोस्तों। उंगलियों के निशान की तरह प्रत्येक मानव जीभ का भी अलग प्रिंट होता है। एक वयस्क मानव की छोटी आंत लगभग 18 से 23 फीट लंबी होती है। मनुष्य अपने जीवन का लगभग 33% समय सोने में निकाल देता है। आँख का कॉर्निया मानव शरीर का एकमात्र ऐसा भाग है जहां तक रक्त नहीं पहुंचता और आँख का कॉर्निया सीधे ही हवा से ऑक्सीजन प्राप्त करता है। मानव खोपड़ी 29 विभिन्न हड्डियों से बनी होती है। मनुष्य के द्वारा नींद में देखे गए सपनों का लगभग 90% हिस्सा आंख खुलने पर मनुष्य भूल ही जाता है। मनुष्य के शरीर में पाँच प्रतिशत से अधिक जल कम हो जाता है तो बेहोशी का कारण बन सकता है और 10% से अधिक पानी की कमी हो जाती है तो मृत्यु भी हो सकती है। एक स्वस्थ व्यक्ति आंख बंद करते ही लगभग सात मिनट में सो जाता है। मानव शरीर का निन्यानवे प्रतिशत कैल्शियम दांतों में होता है। मानव मस्तिष्क में हर सेकंड एक लाख रासायनिक प्रतिक्रियाएं होती है। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि मनुष्य की नाक एक खरब से अधिक गंधों को पहचान सकती है। दोस्तों, आप सबको पता होगा कि इस जगत में जो कुछ भी चीज़ है वो परमाणुओं से बनी हुई होती है। तो क्या आपको पता है कि मनुष्य का शरीर कितने परमाणुओं से बना होगा? नहीं ना? आज हम आपको बताते हैं। वयस्क मनुष्य का शरीर सात ऑक्टिलियन परमाणुओं से बना होता है। सात ऑक्टिलियन, जैसे मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन आता है, वैसे ऑक्टिलियन होता है। एक ऑक्टिलियन के पीछे सत्ताईस जीरो लगते हैं दोस्तों। अब आप खुद ही गिनती करके देख लेना। वयस्क मनुष्य का शरीर सात ऑक्टिलियन परमाणुओं से बना होता है। मनुष्य के शरीर में सबसे तेज मांसपेशी आंखों को झपकाने वाली मांसपेशियां होती है। हाँ दोस्तों, वो एक सेकंड के सौवें हिस्से से भी कम में प्रतिक्रिया कर सकती है।
एक व्यक्ति अपने जीवन काल में लगभग 35 टन जितना खाना खा जाता है। एक मानव आँख लगभग 10 मिलियन विभिन्न रंगों को पहचान सकती है, उनके बीच का अंतर कर सकती है। एक व्यक्ति एक दिन में लगभग इक्कीस हज़ार से तेईस हज़ार बार सांस लेता है। मस्तिष्क से भेजे गए तांत्रिक आवेग लगभग 274 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलते हैं। मानव मस्तिष्क से संदेश 200 मील प्रति घंटे की रफ्तार से नसों तक यात्रा करते हैं।
दोस्तों, उम्मीद रखते हैं कि आज आपको हमारे शरीर के बारे में कुछ नया जानने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए एंड मैक्सिमम शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।